शेरघाटी के नीमा रोड में मार्च तक बनकर तैयार होगा 10 करोड़ का पुल। दो मीटर लंबे पुल से जुड़ेंगे कई गाँव। शेरघाटी के नीमा रोड में बुढ़िया नदी पर 10 करोड़ रुपए का उच्च स्तरीय पुल अगले साल मार्च तक बनकर तैयार हो जाएगा। ग्रामीण कार्य विभाग की देखरेख में कौलेश्वरी इंफ्राकॉम प्राइवेट लिमिटेड नामक एक निर्माण कंपनी ने पुल निर्माण का काम शुरू कर दिया है। दो मीटर लंबे इस डबल लेन पुल के निर्माण के लिए पाइलिंग का काम शुरू कर दिया गया है। शेरघाटी से नीमा जमुआइन गाँव को जोड़ने वाली आठ किलोमीटर लंबी पक्की सड़क में बुढ़िया नदी पर पुल नहीं होने के कारण बारिश के दिनों में यातायात में मुश्किल हो रही थी। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत किए गए सड़क के निर्माण का भी ग्रामीणों को कोई खास फ़ायदा नहीं मिल रहा था। तेरह खंभों वाले इस पुल के निर्माण की स्वीकृति पिछले साल शेरघाटी के तत्कालीन विधायक और जदयू नेता विनोद प्रसाद यादव की सिफारिश पर राज्य सरकार ने दी थी। जदयू नेता ने कहा कि पुल के निर्माण के बाद शेरघाटी के दर्जन भर गाँवों को यातायात की सुविधा मिलने के अलावा झारखंड से भी संपर्क सुगम होगा। पुल निर्माण स्थल पर मौजूद साइट इंचार्ज संजय कुमार ने बताया कि काम तेज़ी से किया जा रहा है और निर्धारित समय के भीतर इस पर यातायात शुरू होने की उम्मीद है। ग्रामीण कार्य विभाग के स्थानीय सहायक अभियंता अशोक कुमार ने बताया कि अगले साल मार्च तक पुल निर्माण का काम पूरा होने की उम्मीद है। पुल निर्माण की गुणवत्ता पर खास ध्यान दिया जा रहा है। क्या चल रहा है यहाँ पे?
यहाँ ब्रिज की काम चल रही है अभी।
ब्रिज का काम।
जी।
और ये कौन सा पुल कहते हैं इसको?
ये नीमा ब्रिज के नाम से जाना जाता है शेरघाटी।
अच्छा कितना लंबा चौड़ा पुल है?
दो मीटर ये लंबाई है लेंथ इनका।
अच्छा अभी क्या चल रहा है पुल के में?
अभी पाइलिंग का काम चल रहा है बोरिंग का।
पाइलिंग का काम।
जी बोरिंग का काम चल रहा है नीचे में।
अच्छा अच्छा। कौन सी कंपनी इसको करवा रही है?
कोलसरी इंफ्राकॉम प्राइवेट लिमिटेड।
अच्छा आपका क्या परिचय है?
मेरा नाम हुआ संजय कुमार सिंह साइट इंचार्ज।